तो दोस्तों रिसेंटली मैंने आपको बताया था कैसे चाइना की मार्केट में एक जबरदस्त रिटर्न्स देखने को मिल रही है। हैंग सेंग टेक इंडेक्स यहाँ पर एक महीने में 60 परसेंट से ज्यादा के रिटर्न्स देकर बैठा है, क्योंकि चाइना में स्टिमुलस आ रहे हैं, नए नए मेजर्स लिए जा रहे हैं अपनी इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए, और उस वजह से ऐसा माना जा रहा है कि जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट थी वो इंडिया की में जो आने के चांसेस थे वो चाइना की तरफ शिफ्ट हो रही है। क्या ऐसे में हमें चाइना में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, उसके रिस्क और सारी चीज़ों पे हम बात करेंगे। इन्वेस्ट कैसे कर सकते हैं, तो मिराए एसेट का हैंगसेंग टेक ईटीएफ और फंड ऑफ फंड, ये दो ऑप्शन आपके पास अवेलेबल होते हैं जिसके थ्रू आप हैंगसेंग टेक इंडेक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो पहले इंडेक्स के बारे में समझ लेते हैं, देन उससे जुड़े हुए रिस्क भी हम इस वीडियो में समझेंगे, और उसके बाद एंड में आपको डिसीजन लेना है कि आपको इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करें अगर हैंगसेंग टेक ईटीएफ के बारे में, तो यहाँ पर जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ एक बहुत ही जबरदस्त रिटर्न इस इंडेक्स ने दिया। आप देख सकते हैं यहाँ पर सिर्फ एक हफ्ते की अगर हम रिटर्न्स की बात करें 54% के आसपास की रिटर्न्स एक महीने में यहाँ पर दी है। एक हफ्ते में देखेंगे 14% के आसपास के रिटर्न है और एक साल में 57% की। तो मेजरली पिछले एक महीने की ही रिटर्न्स इसकी पूरी साल की रिटर्न्स के हिसाब से आई हुई है। तीन साल में 16% के आसपास के रिटर्न है। तो आप अगर हम पांच साल का भी इसका चार्ट देखेंगे तो पांच साल से लगातार गिरावट देखने को मिल रही थी इस इंडेक्स में, और यहां पर अचानक से एक बहुत जबरदस्त तेजी देखने को मिली है। अब हैंगसेंग इंडेक्स है क्या चीज, तो बेसिकली ये टेक्नोलॉजी रिलेटेड कंपनीज का एक इंडेक्स है जो चाइना की रिलेटेड कंपनीज में यहाँ पर रहता है, जिसमें टोटल 30 कंपनीज यहाँ पर रहती है। Provides diversification across 30 large tech themed companies, और ये कंपनीज मेजरली जो रेवेन्यू और आर एन डी इन्वेस्टमेंट से ग्रोथ यहाँ पर मिलती है, जिसमें fintech, cloud, e commerce, digital और ऑटोनोमस व्हीकल, इस पांच मेजरली सेक्टर की कंपनीज यहाँ पर है। कंपनी कौन सी है, तो अगर हम यहाँ पर कंपनीज के बारे में बात करते हैं तो ये मेजरली आपको कंपनीज देखने को मिलेगी। ये टोटल 30 कंपनीज है जो इस इंडेक्स में आती है, जिसमें से सबसे ज्यादा आपने नाम भी सुना होगा अलीबाबा ग्रुप होल्डिंग, इसमें 10% यहाँ पर इन्वेस्टमेंट है, इसकी एलोकेशन है। इसके अलावा जेडी डॉट कॉम की यहाँ पर 8.5%, इसके अलावा अगर आप देखेंगे ली ऑटो इंक की 7.1%, और उसके अलावा काफी अलग-अलग कंपनीज यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी जो मेजरली जो टेक रिलेटेड कंपनीज हैं और चाइना की कंपनीज हैं। इसके अलावा लेनोवो ग्रुप आपको देखने को मिल जाएगा, ये थोड़ा सा हमने नाम सुना हुआ है, 4.2%। बाइदू इंक का काम नाम भी हमने सुना होगा, 4.7। टेंसेंट होल्डिंग्स। तो ये मेजरली बहुत बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं जो चाइना में यहाँ पर काम कर रही हैं, और इसके अलावा इनमें से कुछ एमएनसीज भी यहाँ पर शामिल है।
Xiaomi भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी, 8.5% के आसपास यहाँ पर होल्डिंग है। तो ये बेसिकली 30 कंपनीज हैं जो यहाँ पर इस इंडेक्स में अवेलेबल हैं। अब इसके साथ साथ अगर हम बात करें इन्वेस्ट करने का तरीका, तो एक तो यहाँ पर ईटीएफ अवेलेबल है, इसके अलावा निप्पन का भी एक ईटीएफ यहाँ पर अवेलेबल है। और अगर आप म्यूचुअल फंड्स के थ्रू इन्वेस्ट करने के बारे में सोचते हैं तो यहाँ पर आप Mirae Asset Hang Seng ETF का फंड ऑफ फंड भी, यानी कि म्यूचुअल फंड के थ्रू भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर अगर आप देखें एक महीने में 62% की रिटर्न है, छह महीने में 73% के आसपास के रिटर्न इस फंड ऑफ फंड ने दी है और एक साल में लगभग 59% के आसपास के रिटर्न्स यहाँ पर दिए है। दो साल में अगर हम देखते हैं एब्सोल्यूट रिटर्न 72% की और यहाँ पर ओवरऑल आप दो सालों में 31% की सीएजीआर रिटर्न। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखें 8 दिसंबर 2021 में ये इंडेक्स शुरू हुआ था, ये फंड ऑफ फंड शुरू हुआ था, लगभग तीन साल हो चुके हैं और यहाँ पर तीन साल के रिटर्न अभी भी चार परसेंट के आसपास की है। अगर हम एसआईपी इन्वेस्टिंग की बात करें तो यहाँ पर भी जबरदस्त रिटर्न्स हैं, 130% के आसपास के रिटर्न एक साल में एसआईपी में देखने को मिली है और दो साल में लगभग 50% के आसपास की रिटर्न्स आपको देखने को मिली है। तो अभी जो ये रिसेंटली बूम आपको पिछले एक महीने में हैंगसेंग इंडेक्स में देखने को मिला है, उसकी वजह से ये इतनी जबरदस्त तेजी आपको इस इंडेक्स में देखने को मिल रही है। अब अगर आप इसमें इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको रिस्क भी यहाँ पर समझना है। देखिए चाइना में इन्वेस्ट करने का सबसे बड़ा क्या रिस्क है, मैंने अभी आपको 30 कंपनीज दिखाई, उनमें से शायद आपने 2 4 5 कंपनीज का ही नाम सुना होगा, उसके अलावा आपने इन कंपनीज का नाम भी शायद ना सुना हो। दूसरी चीज, चाइना में नेगेटिविटी क्या चल रही है, नेगेटिव क्या हो रहा है, वो कभी न्यूज बाहर नहीं आती है। यूएस में हम इन्वेस्ट करते हैं, हम नैस्डैक इंडेक्स में इन्वेस्ट करते हैं, तो वहां से न्यूज आती रहती है कि क्या चल रहा है उधर मार्केट में, क्या पॉजिटिव्स हैं, क्या नेगेटिव्स हैं, अगले साल क्या होने वाला है। लेकिन चाइना की मार्केट में से वो न्यूज निकल कर नहीं आ पाती है। जब कोई पॉजिटिव न्यूज होती है तो हर जगह वहां पर आती है, लेकिन नेगेटिव न्यूज कभी देखने को आपको नहीं मिलती है। तो ये एक बहुत बड़ा रिस्क है चाइना में इन्वेस्ट करने का। तो अगर आप इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको ये समझना है कि अगर आप बहुत ज्यादा रिस्क लेना चाहते हैं तो आप डाइवर्सिफिकेशन के पर्पज से चाइना में इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हैं। मैक्सिमम कितना इन्वेस्ट करना है, देखिए जोश में कि एक महीने में 50-60% की रिटर्न आ गई है, उस फोमो में आपको बहुत ज्यादा अपनी एलोकेशन यहाँ पर नहीं करनी है। 5-7% मैक्सिमम आप इन्वेस्ट करने के बारे में सोचिए, वो भी अगर आप बहुत ज्यादा रिस्क लेने वाले इन्वेस्टर हैं तो ही आपके लिए ये इंडेक्स ज्यादा सुटेबल रहता है। और अगर आपकी वेल्थ ऑलरेडी बनी हुई है एक, तो आप एक एक्स्ट्रा रिस्क लेने के लिए डाइवर्सिफिकेशन के पर्पज से चाइना में इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हैं इस इंडेक्स के थ्रू। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर समझनी है। मुझे लगता है कि अगर आप इंडिया में इन्वेस्ट करते हैं तो भी आप एक अच्छी रिटर्न्स कमा सकते हैं। चाइना में इन्वेस्ट करना एक ज़्यादा रिस्की प्रोपोजिशन रहेगा। तो अगर आप हाई वेल्थ इन्वेस्टर्स हैं, आपके ऑलरेडी एक दो करोड़ का पोर्टफोलियो बन चुका है, तो आप थोड़ा अपनी डाइवर्सिफिकेशन के पर्पस के लिए इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आप एक नए इन्वेस्टर हैं, अभी शुरुआत कर रहे हैं या एक दो साल से ही इन्वेस्ट कर रहे हैं, पोर्टफोलियो का साइज भी बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, तो आपको ये एक्स्ट्रा रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है। तो आपका डिपेंड करता है कि आपका रिस्क कैसा है, उसके हिसाब से आपको चूज करना है कि आप इन्वेस्ट करें या ना करें। उम्मीद करता हूं आपको हेल्प मिलेगी इस वीडियो से। धन्यवाद।